हेलो बच्चों, फिर एक नई वीडियो में आपका स्वागत है। बच्चों, आज की इस क्लास में हम देखने वाले हैं आपका जो आज का एग्जाम हुआ था चौबीस सात दो हज़ार तेईस को social science का, ठीक है, क्लास टेंथ का, अर्थात फर्स्ट टर्मिनल, ठीक है ना। इसके हम लोग ऑब्जेक्टिव के आंसर देखने वाले हैं। देख सकते हो ये सारे सवाल आपके एग्जाम में पूछे गए थे, बहुत सारे स्कूल में यही सवाल आया था और कुछ स्कूल में अलग सवाल भी आया था, ठीक है ना। आप लोग इस पूरे सवाल को देख लीजिए, हम एक एक करके सारे का आंसर बता देते हैं, ठीक है, और आप मिला लीजिएगा आपका कितना सही जाता है, ठीक है। चलिए, तो आज का सबसे पहला सवाल आपके सामने आने वाला है, यूनान के स्वतंत्रता संग्राम में किसकी पराजय हुई थी, ठीक है। तो आपको याद रखना है, जब यूनान स्वतंत्रता संग्राम हुई थी तो उसमें किसकी हार हुई थी, तो तुर्की की पराजय हुई थी। तुर्की क्या कर गई थी, हार गई थी। तो पहला का आपका सही आंसर यहाँ पे बी होने वाला है। आपका सवाल नंबर दो में कहता है यूरोप का मरीज किसे कहा जाता है, ठीक है। तो आप याद रखेंगे यूरोप का मरीज तुर्की को कहा जाता है। किसको कहा जाता है, तुर्की को कहा जाता है, ठीक है। तीन में दिया यंग इटली का संस्थापक कौन थे, ठीक है। तो यंग यंग इटली के जो संस्थापक थे वो कौन थे, मेजनी थे। कौन थे, मेजनी। तो आपका चौथा सवाल है यहाँ पे, नेपोलियन संहिता किस वर्ष लागू हुई, ठीक है ना। नेपोलियन संहिता संहिता किस वर्ष लागू हुई, तो याद रखिएगा 1804 में लागू हुई। कब लागू हुई, तो 1804 में। लेनिन की मृत्यु कब हुई, तो लेनिन की मृत्यु 1924 में हुआ, ठीक है ना। तो देख सकते हो आपको यहाँ पे डी में दे रख दे रखा है, ठीक है ना। छः में दे रखा है आप लोगों का, नई आर्थिक नीति का जन्मदाता कौन है, ठीक है ना। चलिए, तो आपको याद रखना है ये जो सवाल है नई आर्थिक नीति है ना, इसका जन्मदाता कौन है, तो याद रखिएगा लेनिन है। कौन है, लेनिन है, ठीक है ना। चलिए सात नंबर सवाल में है, दास कैपिटल की रचना किसने किया था, तो दास कैपिटल की रचना कार्ल मार्क्स ने किया था। किसने किया था, कार्ल मार्क्स। ये सवाल बहुत इंपॉर्टेंट है एग्जाम के लिए भी, ठीक है, आगे के लिए भी। चलिए आठ में दिया आप लोग का, हिंद चीन में कौन राष्ट्र शामिल नहीं था, ठीक है ना। हिंद चीन में कौन सा राष्ट्र शामिल नहीं था, तो चीन शामिल नहीं था, याद रखिएगा। नौ में दे रखा है अंकोर वाट का मंदिर किस देश में बनाया गया, ठीक है ना। तो अंकोर वाट का मंदिर जो बनाया गया वो कंबोडिया में बनाया गया। कहाँ बनाया गया, तो कंबोडिया में। दस में दिया है जिनेवा समझौता किस वर्ष हुआ था, ठीक है ना। तो याद रखिएगा जिनेवा समझौता उन्नीस सौ चौवन में। कब हुआ था, उन्नीस सौ चौवन में हुआ था। ग्यारह में सबसे कठोर खनिज कौन है, ठीक है ना। तो सबसे कठोर खनिज की बात किया जाए तो वो हो जाएगा आपका हीरा। क्या हो जाएगा बच्चों, हीरा हो जाएगा, ठीक है। चलिए बारह नंबर को देख लीजिएगा। तो बारह में दिया भारत में किस खनिज की प्रधानता है, ठीक है ना। तो भारत में धात्विक, अधात्विक, कार्बनिक ये सभी खनिज होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे हो जाएगा इनका सभी आंसर हो जाएगा, इनमें से सभी सही हो जाएगा। तेरह में दे रखा है उत्तराखंड का अभ्यारण्य कहाँ स्थित है, ठीक है ना। तो उत्तराखंड का अभ्यारण्य जो स्थित है वो कार्बेट में स्थित है। कहाँ पे स्थित है, कार्बेट में स्थित है, ठीक है ना। चौदह में दे रखा है आप लोग का, चौदह में दे रखा है आप लोग का भाखड़ा, ठीक है ना। भाखड़ा नांगल बांध किस नदी पर बना है, ठीक है। तो आप लोग को याद रखना है ये जो बना है ना सतलज नदी पे बना है। कहाँ पे बना है, तो सतलज नदी पे बना है। चलिए तो आज का पंद्रह नौ साल देख लेंगे आप लोग, किस नदी प्रणाली का जल सबसे अधिक उपयोग में आता है, ठीक है ना। तो सबसे अधिक और सबसे जो पवित्र है ना वो गंगा नदी, याद रखिएगा। सोलह में दिया है बिहार में प्राय कैसी मिट्टी पाई जाती है, तो बिहार में अधिकतर ना जलोढ़ मिट्टी पाई जाती है जिसमें ना वो ज़्यादा अनुपजाऊ होती है, ठीक है। सत्रह में दिया भारत में पर्वत का प्रतिशत कितना है, तो समथिंग दस प्रतिशत भारत में पर्वत है, ठीक है। अठारह में दे रखा है निम्न में कौन प्राकृतिक संसाधन नहीं है, ठीक है ना। तो प्राकृतिक संसाधन तो वन तो होता है, खनिज भी होता है, नदी भी होता है, लेकिन नगर नहीं होता, ठीक है ना। नगर तो लोगों के द्वारा बसाया जाता है। तो अठारह का आपके यहाँ पे सही आंसर सी होने वाला है। चलिए उन्नीस देखिएगा, तो उन्नीस में दिया है ज्वारीय ऊर्जा किस प्रकार का संसाधन है? तो ज्वारीय ऊर्जा नवीकरणीय, ये कभी समाप्त नहीं हो सकता है, समुद्र से प्राप्त होता है, ठीक है ना। बीस में दिया भारत का राष्ट्रीय पक्षी कौन है? तो भारत का राष्ट्रीय पक्षी कौन है? तो वो हो जाएगा आपका यहाँ पे आंसर मोर हो जाएगा। इक्कीस में दिया है महासागर की तली में होने वाले कंपन को क्या कहते हैं? तो महासागर के जो तली में होता है ना उसे हम लोग क्या कहते हैं? सुनामी कहते हैं। यह एक प्राकृतिक आपदा है, ठीक है। बाईस में दिया बिहार में विनाशकारी भूकंप कब आया था? तो बिहार में जो विनाशकारी भूकंप आया था ना, बहुत ही विनाशकारी भूकंप आया था, तो उन्नीस सौ चौंतीस में आया था, ठीक है। चलिए तेईस को देखिएगा ध्यान से, राष्ट्रीय महिला आयोग अधिनियम किस वर्ष बना, ठीक है ना। तो ये जो बना था ना वो उन्नीस सौ नब्बे में बना था। कब बना था बच्चों? तो उन्नीस सौ नब्बे में, याद रखिएगा। चौबीस में दिया प्राचीन काल में जाति प्रथा का आधार क्या था, ठीक है। तो रंग नहीं हो सकता है, आ, लिंग भी नहीं हो सकता है, धर्म भी नहीं हो सकता, यहाँ पे सही आंसर आपका कर्म हो सकता है, ठीक है ना। चलिए अगला सवाल देखिएगा पच्चीस नंबर, ठीक है ना। तो पच्चीस में आप लोग का दे रखा है दो हज़ार ग्यारह में, है ना, दो हज़ार ग्यारह के जनसंख्या के अनुसार भारत में एक हज़ार पुरुषों पर महिलाओं की संख्या कितनी थी? तो एक हज़ार लड़का पे नौ सौ तैंतालीस लड़की है जनसंख्या, है ना, दो हज़ार ग्यारह के अनुसार। चलिए छब्बीस पे ध्यान दीजिए, भारत की प्रमुख सामाजिक समस्या क्या है? जातिवाद, भाषावाद, संप्रदायवाद, इनमें से सभी हो जाएगा, इनका सभी आंसर हो जाएगा डी हो जाएगा, छब्बीस का डी। सत्ताईस में आपका सामाजिक विभेद का मूल, है ना, कारण क्या है? आ, तो सामाजिक विभेद का जो मूल कारण हो जाएगा आपका वो हो जाएगा यहाँ पे जन्म। क्या हो जाएगा यहाँ पे? जन्म हो जाएगा, ठीक है ना। अट्ठाईस पे ध्यान दीजिए, भारतीय समाज किस विभेद से अधिक प्रभावित होता है, ठीक है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा इनमें सभी से, लिंग, धर्म, जाति सभी से प्रभावित होता है। उनतीस में दिया केंद्रीय समाज कल्याण बोर्ड किस वर्ष गठित हुआ था, ठीक है। तो याद रखिएगा उन्नीस सौ तिरपन में गठित हुआ था। तीस में दिया मुस्लिम लीग की स्थापना कब हुई थी? तो उन्नीस सौ छह में हुई थी, ठीक है। चलिए इकतीस पे ध्यान दीजिएगा, प्रोटेस्टेंट और कैथोलिक के संघर्ष के लिए किस देश को जाना जाता है? तो याद रखेंगे उत्तरी आयरलैंड को जाना जाता है, ठीक है ना। चलिए बत्तीस पे ध्यान देंगे, बिहार में जीवन यापन का मुख्य साधन क्या है? तो बिहार में तो कल कारखाना तो है नहीं, तो क्या हो जाएगा? कृषि हो जाएगा। क्या हो जाएगा यहाँ पे? कृषि हो जाएगा, ठीक है। चलिए तैंतीस पे ध्यान दीजिए, देश में सब्जी के उत्पादन में बिहार का कौन सा स्थान है? तो देश में सब्जी के उत्पादन में बिहार का कौन सा स्थान है? तो दूसरा स्थान है, याद रखिएगा बी हो जाएगा तैंतीस का। तैंतीस का क्या होने वाला है? बी। चौंतीस पे ध्यान दीजिए, कि देश में मिश्रित अर्थव्यवस्था है? तो भारत में क्या है? मिश्रित अर्थव्यवस्था है। राष्ट्रीय विकास परिषद का गठन कब हुआ था? ठीक है, तो आप लोग याद रखिएगा इसका जो गठन हुआ था ना वो उन्नीस सौ बावन में। कब हुआ था? उन्नीस सौ बावन में। छत्तीस में दिया है भारत में योजना आयोग की स्थापना कब हुआ था? तो उन्नीस सौ पचास में हुआ था, ठीक है। सैंतीस में रखा है किस राज्य की प्रति व्यक्ति आय सबसे कम है? तो सबसे कम बिहार का तो ये है, ठीक है ना। और यहाँ पे बिहार में जो सबसे प्रति व्यक्ति आय अधिक है ना बिहार राज्य में, वो पटना जिला का सबसे ज़्यादा है, और बिहार का क्या सबसे कम है। किस जिले की प्रति व्यक्ति आय सबसे अधिक है? तो यहाँ पे पटना हो जाएगा। क्या हो जाएगा? पटना हो जाएगा। चलिए उनचालीस पे ध्यान दीजिएगा, बिहार की आय में सर्वाधिक योगदान किसका होता है? ठीक है ना, बिहार के, बिहार की आय में सर्वाधिक योगदान किसका होता है? कृषि का, कि सेवा का, कि औद्योगिक का? तो बिहार में तो कुछ है नहीं है तो कृषि है, तो यहाँ पे कृषि का ही ज़्यादा योगदान रहेगा, ठीक है। चलिए चालीस पे ध्यान दीजिए, बिहार की अर्थव्यवस्था के प्राथमिक क्षेत्र का मुख्य अंग क्या है? ठीक है ना, तो बिहार के जो अर्थव्यवस्था है इसके प्राथमिक क्षेत्र का मुख्य अंग क्या होगा? यहाँ पे कृषि हो जाएगा, ठीक है ना। चलिए इकतालीस पे ये ध्यान से, वर्साई की संधि कब हुई थी, ठीक है ना? तो याद रखिएगा 1919 में हुई थी। चेका का गठन किसने किया था, ठीक है ना? तो याद रखिएगा चेका का गठन जो किया था ना वो लेनिन ने किया था। किसने किया था? लेनिन ने, ठीक है ना। हंगरी की राजधानी कहाँ है? तो आप लोग याद रखिएगा बच्चों, हंगरी की राजधानी ना बूडापेस्ट है। कहाँ पे है? बूडापेस्ट, ठीक है। चलिए चौलीस पे ध्यान देंगे, ताप विद्युत केंद्र कहाँ है, ठीक है ना? तो ताप विद्युत केंद्र ना बरौनी में है। पैंतालीस में दिया एशिया का सबसे बड़ा परमाणु विद्युत विद्युत गिरी क्या है, ठीक है ना? तो वो होता है तारापुर, वो क्या हो जाएगा? तारापुर हो जाएगा, ठीक है। चलिए छियालीस पे ध्यान देंगे, अवरक की कितनी किस्में, ठीक है ना? तो इसका आंसर यहाँ पे तीन हो जाएगा। चलिए सैंतालीस पे ध्यान दीजिएगा, ग्राम पंचायत का कार्यकाल कितने वर्षों का होता है? तो ग्राम पंचायत का कार्यकाल है ना, मुखिया सब जो होता है ना, इसका कार्यकाल कितना होता है? पाँच साल का होता है। अड़तालीस पे ध्यान दीजिए, ग्राम कचहरी का प्रधान कौन होता है? तो ग्राम कचहरी का जो प्रधान होता है ना वो सरपंच होता है। क्या होता है? सरपंच होता है, ठीक है ना। उनचास में दिया पूंजी का परिश्रमिक है, है ना, पूंजी का परिश्रमिक क्या है? तो ब्याज, ठीक है। आज का लास्ट सवाल आपका पचास नंबर दे रखा है, भारत में नीति आयोग की स्थापना कब हुआ? तो याद रखेंगे एक जनवरी दो हज़ार पंद्रह को हुआ था, ठीक है ना। तो पचास के यहाँ पे फिलहाल आंसर सी हो जाने वाला, ठीक है ना। तो आशा करेंगे आज का वीडियो आपको बहुत ही अच्छा लगा होगा और मैंने कम समय में आपको पचास वेटी बता दिया, ठीक है ना। अगर चैनल पर आप लोग पहली बार आएंगे तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा और आप जितने भी आपके टेंथ में भाई बहन दोस्त होंगे सबको वीडियो को एक बार थोड़ा शेयर कर दीजिएगा और आप लोग कमेंट कर देंगे कि आपका अगला विषय है ना किस विषय का एग्जाम होने वाला है, तो उसका भी हम लोग वीडियो बना के अपलोड कर देंगे, आप लोग अपना सही सही मिला लीजिएगा। तो चलिए आज के लिए इतना ही रहेगा, थैंक्स फॉर वॉचिंग। लेकिन आप लोग भूल मत जाना, ठीक है ना, आप लोग लाइक करना और सब्सक्राइब करना भूल जाते हो, प्लीज़ मत भूलना सब्सक्राइब करना, ठीक है ना। आप लोग के लिए मैं इतना मेहनत करता हूँ, इतना तो बनता है कि आप लोग है ना थोड़ा सा सब्सक्राइब कर सकते हो, थोड़ा सा सपोर्ट कर सकते हो। चलिए तो आज के लिए इतना ही रहेगा। अगर आप लोग व्हाट्सअप में जुड़ना चाहते हो ना, फिर आपको है व्हाट्सअप ग्रुप, ठीक है ना, तो आप लोग व्हाट्सअप पे भी ज्वाइन कर सकते हो, पचासी जीरो सात सौ छियासी तीस इकसठ। सिर्फ आपको अपना नाम लिख के भेजना हाय और साथ में टेंथ लिख देना, ठीक है ना। मैं समझ जाऊँगा कि आप टेंथ में, आपको टेंथ की व्हाट्सअप ग्रुप में जोड़ दी जाएगी। तो चलिए हम लोग क्लास को यहीं पे करते हैं खत्म। Bye bye, good night.